हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल सुबह इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, उसको गलती से भी मिस मत करना, रिमाइंडर जरूर सेट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। कुछ फॉर्मेलिटीज़ के साथ शुरुआत करते हैं एंड उसके बाद आपकी कुछ डाउट्स भी आ रहे हैं, उसको भी हम लोग कवर करने की कोशिश जरूर करेंगे। सो आज के दिन की बात करें, एक्सपेक्टेशन हर किसी को पता था कि बाजार की ओपनिंग कैसी होगी। सो सेंसेक्स की अगर हम लोग बात करें, राइट, क्लोजिंग कैसी होगी वो तो हमारे हाथ में नहीं होता है, वो तो बाजार में बहुत सारी चीज़ें होती है उसके हिसाब से डिपेंड करता है। बट येस, ओपनिंग की बात करें तो गैप अप के पूरे चांसेस थे, वैसी चीज़ें सेंसेक्स में देखने को मिली। आप कह सकते हो अच्छा खासा गैप अप देखने को मिला। एंड ओवरऑल क्लोजिंग कितनी हुई है, हाफ परसेंट के आसपास हम लोग को परफॉर्मेंस देखने को मिला है। सिमिलर वे निफ्टी फिफ्टी में भी वही चीज़ें देखने को मिली, बहुत शानदार गैप अप देखने को मिला। ऐसा क्यों हम लोगों ने पहले ही एक्सपेक्ट किया था, क्योंकि आप सभी लोगों को पता ही है कि अमेरिकन बाजार ने कल के दिन लगभग लगभग हम कह सकते हैं साढ़े तीन सौ पॉइंट से भी ज़्यादा की तेज़ी दिखाई, सवा परसेंट के आसपास हम लोग को अच्छा खासा अमेरिकन बाजार में तेज़ी देखने को मिली है। अगर आपने मेरा कल का आखिरी वीडियो देखा होगा उसमें मैंने रीज़न को भी डिटेल में कवर यहाँ पे किया था। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि अमेरिकन बाजार की जो क्लोजिंग रहती है, ओवरऑल ये जो परफॉर्मेंस रहा है उसका इंपैक्ट इंडियन मार्केट की ओपनिंग कैसे होगी उसके ऊपर हम लोग को 90% देखने को यहाँ पे मिल जाता है। 100% हम लोग नहीं बोल सकते क्योंकि मार्केट है, कभी-कभी आप लोगों ने देखा होगा कि अमेरिकन बाजार ज़बरदस्त तेज़ रहता है, फिर भी हमारी ओपनिंग इतनी कुछ खास नहीं होती, हमारे मार्केट में प्रेशर होता है। तो ये प्रोबेबिलिटी का खेल है, राइट। बट हाँ, एक्यूरेसी की बात करें तो आप बोल सकते हो कि 10 में से 7-8 बार या फिर कभी-कभी 9 बार भी हम कह सकते हैं कि अमेरिकन बाजार की जिस प्रकार की चाल होती है उसी हिसाब से हम लोग को दुनिया भर के बाजार चलते हुए देखने को मिल जाते हैं। उसमें हमारा इंडिया का निफ्टी भी यहाँ पे आ ही जाता है। फाइन। उसके बाद आप लोगों को पता ही है हम लोग नॉर्मल फॉर्मेलिटीज़ करते रहते कि अमेरिकन बाजार का फ्यूचर कैसे चलता है। फिलहाल की बात करें तो ठीक है, 100 पॉइंट्स डाउन है, इतना तो चल जाता है, प्लस माइनस होता रहता है। तब तक अगर हम लोग बात करें तो एक ओके ओके परफॉर्मेंस ही देखने को यहाँ पे मिला था। देन दुनिया भर के बाकी के बाजार की भी अगर हम लोग बात करें तो फ्लैट ही परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है, बिल्कुल बॉर्डर पे ही चलते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब अगर हम लोग डैक्स की भी बात करें तो हरे निशान में ही है। देन फुटसी की बात करें तो पॉइंट टू फाइव, कैक की अगर हम लोग बात करें, सी एस सी फोर्टी की बात करें तो यो भी हम लोग को बिल्कुल बॉर्डर पे ही चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो इसी का परिणाम है जिसके चलते हम लोग कह सकते हैं कि बाजार में थोड़ा सा ओके ओके परफॉर्मेंस आज के दिन देखने को हम लोग को यहाँ पे मिला है। सो नेक्स्ट अभी अगर हम लोग आ जाते हैं मेन मुद्दे की बात के ऊपर, जिससे रिलेटेड मैक्सिमम डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली जो कमेंट्स पूछे जा रहे हैं उसका जो टोन है वो यहीं पे आ रहा है। क्या प्रॉब्लम जो हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहे थे, राइट, अभी बीच में हम लोगों ने जो देखा पिछले एक दो हफ्ते से हम लोग जो चीज़ों को देख रहे हैं, सो क्या ये प्रॉब्लम का दी एंड हो चुका है, क्या ये ख़त्म यहाँ पे हो चुके हैं?
तो दोस्तों इस सवाल का जवाब आपको डायरेक्टली देना चाहूँगा एन ओ नो, नहीं दोस्तों बिल्कुल भी नहीं। जो प्रॉब्लम हम लोगों ने शुरुआत से देखे थे वो अभी भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देखिए एक बात मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि शेयर मार्केट में प्रॉब्लम खत्म हो जाए करके, तो ऐसा दिन तो आप लोगों को मतलब बहुत ही मुश्किल से देखने को मिलेगा। नहीं देखने को नहीं मिलेगा ऐसा नहीं मैं बोल सकता, बट बहुत ही मुश्किल से। मतलब बोलते हैं ना, शेयर मार्केट में भी अगर आप आए हो मतलब आप प्रॉब्लम में ही आप एंटर कर चुके हो। यहाँ पे आप कभी भी देख लेना, कोई भी साल उठाकर देख लेना, आपको प्रॉब्लम ज़रूर देखने को यहाँ पे मिलेगा, राइट। क्योंकि उसी के बीच में हम लोग को मार्केट चलते हुए देखने को मिल जाता है। मतलब वो जो मूवी था ना, कौन सा, बॉर्डर, वहाँ पे एक जो सनी देओल का डायलॉग था, ज़िंदगी का दूसरा नाम प्रॉब्लम है, वैसे ही शेयर मार्केट का भी दूसरा नाम हम लोग को प्रॉब्लम ही देखने को मिल जाता है। कुछ ना कुछ तो चलता ही रहता है, आप सोच भी नहीं सकते कि अभी आने वाले हफ्ते में क्या रहेगा करके, राइट। तो मतलब इस चीज़ को जो एक्सेप्ट करता है ना वो मार्केट में टिक जाता है, और जो ये चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, राइट, मतलब उनको लगेगा कि रोज़ यहाँ पे तेज़ी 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 होनी चाहिए, राइट, वो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन लेकर चलता है। एंड आपको पता ही है कि वो फ्रस्ट्रेट होने के बाद वो अपने होल्डिंग्स को लॉस में बेच के चला जाएगा, और कुछ सालों के बाद बाद में पछताएगा जब वो देखेगा कि जो उन्होंने शेयर्स खरीदे थे वो तो आज चार पाँच गुना बढ़ गए करके, राइट। सो मार्केट ऐसा ही चलता है दोस्तों, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया भी था कि मार्केट का रूल है कि यहाँ पे कुछ चंद लोगों ने ही पैसा कमाना चाहिए, राइट। एंड अगर हर कोई यहाँ पे पैसा कमाने लग गया तो फिर मार्केट का मतलब वैल्यू क्या रहेगा। तो इसलिए इस प्रकार का मतलब बोलते हैं ना, ये भसड़ मचा हुआ ही रहता है हमेशा, कभी भी आप आ जाओ, राइट। तो अगर मैं मेन मुद्दे की बात करूँ, क्या प्रॉब्लम का दी एंड हुआ है, तो बिल्कुल भी नहीं। मतलब देखिए, शुरुआत अगर हम लोग बड़े प्रॉब्लम की बात करें तो कहाँ से हुई थी? अमेरिका से हुई थी, राइट। अमेरिका के बैंक्स कोलैप्स हो रहे थे, एसवीबी की अगर हम लोग बात करें, राइट, वो चीज़ देखने को मिली, बट बीच में ही आउट ऑफ सिलेबस वाला टॉपिक आ गया, राइट। ऐसी चीज़ आ गई कि मतलब दुनिया ने सोचा नहीं था, एंड अमेरिकन बाजार उस न्यूज़ के चलते हम लोग को रिएक्ट करते हुए देखने को मिला। स्विट्जरलैंड की अगर हम लोग बात करें, यस, क्रेडिट स्विस की बात करें, यूरोपियन बाजार की अगर हम लोग बात करें, वहाँ से खबर आ गई कि क्रेडिट स्विस तो गया, मतलब ऑलमोस्ट मोहर लगना ही बाकी था, क्योंकि उनका जो बड़ा इन्वेस्टर था, राइट, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए कि हम लोग आपको पैसे नहीं देंगे करके। सो अगर क्रेडिट स्विस को नहीं बचाया जाता दोस्तों तो बिलीव मी कि मार्केट के तो मतलब लग ही जाते, राइट। क्योंकि इसके पहले भी हम लोगों ने 2008 में यही चीज़ देखी थी कि बड़े बैंक्स जब डूब जाते उसको कोई मदद नहीं किया था। बट चलिए, अच्छी बात यह है कि क्रेडिट स्विस बच गया, क्योंकि वहाँ की जो सेंट्रल बैंक है, स्विस नेशनल बैंक, उन्होंने इनको पैसा दिया, क्योंकि ऐसे डूब कोई भी डूबने वाली जो कंपनी भी होती है, बैंक होती है, कोई भी हो, उनको पैसों की ज़रूरत होती है, फंडिंग की ज़रूरत होती है। तो इनको कितना मिल गया, 54 बिलियन डॉलर के आसपास, मतलब लगभग साढ़े चार लाख करोड़ के आसपास पैसा मिल गया। तो चलिए, क्रेडिट स्विस का जो टॉपिक बीच में ही सडनली आ गया, वो टेम्पररी बेसिस के हिसाब से हम लोग कह सकते हैं कि क्लोज हो गया करके, राइट। इनको अभी बार बार भी फंडिंग की ज़रूरत यहाँ पे पड़ती रहेगी, बट हम कह सकते हैं कि जिन्होंने सपोर्ट किया है, किसने किया है, सेंट्रल बैंक। तो सेंट्रल बैंक अगर हाथ खड़े कर देता है तो सीधा ही गेम ओवर ही हो जाएगा। सो सेंट्रल बैंक ने एंट्री की है तो वो इसको संभाल लेगा। तो क्रेडिट स्विस का जो चैप्टर है, हम यहाँ पे कह सकते हैं टेम्पररी बेस के ऊपर, मैं अगेन कह रहा हूँ टेम्पररी बेस के ऊपर थोड़ा सा हम लोग इसको क्लोज बोल सकते हैं, आप इसको किनारा कर सकते हैं। बाकी वहाँ पे शेयर प्राइस ऊपर नीचे चलता रहेगा, वो तो ऑलरेडी हम लोगों ने देखा ही है।
टॉप लेवल से कितना नीचे है करके। देन दोस्तों अभी वापस आ जाते जहाँ से ही शुरुआत हुई थी, कहाँ पे वापस अमेरिकन बाजार। हम तो इसी तो पे तो यहाँ पे घूम फिर कर फोकस कर रहे थे कि अमेरिकन बाजार के जो बैंक्स थे वो हम लोग को कोलैप्स होते हुए देखने को मिले थे। छोटे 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 बैंक्स कोलैप्स हो रहे थे। एंड इसका अगर हम लोग असर की बात करें, मेजर बैंक्स को इसका फ़ायदा हो रहा था क्योंकि लोग वहाँ पे हम लोगों को अभी शिफ्ट होते हुए देखने को मिल रहे थे। सो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि एस पहले डूब गया, देन उसके बाद सिग्नेचर यहाँ पे डूब गया, एंड उसके बाद एक और का नाम सामने आ ही रहा था कि फर्स्ट रिपब्लिक बैंक, इसके भी पूरी तरीके से बैंड बज रही है। सो कल के ही लेट नाइट हम लोग को एक अच्छी खबर देखने को मिली कि डूबने वाले को क्या चाहिए, डूबते को तिनके का सहारा, मतलब ऑब्वियसली पैसे चाहिए। तो चलिए लाइफ लाइन मिल गई 30 बिलियन डॉलर के आसपास, एंड वो भी कौन देगा, जेपी मॉर्गन, सिटी बैंक की बात करें, बैंक ऑफ अमेरिका की बात करें, मॉर्गन स्टैनली की बात, ऐसे बहुत सारे आपको 10-11, ये तो मैंने कुछ टॉप नॉच बैंक्स के यहाँ पे नाम लिए हैं। लगभग 10 से 11 बैंक्स हम लोग को सामने आते हुए देखने को मिले हैं, जो कि फर्स्ट रिपब्लिक बैंक को क्या करेंगे, यहाँ पे पैसे देंगे, बस काम यहाँ पे हो गया। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि अभी तक का जो थोड़ा सा जो माहौल यहाँ पे ख़राब हुआ था, डिस्टर्बेंस हम लोग को देखने को मिल रहा था, वो टेम्पररी बेसिस के हिसाब से रुकते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। पर दोस्तों सबसे मेन मुद्दे की बात तो वही रहती है, ये क्या है, ये पेड़ है, बट जो हम लोग इसके नीचे चले जाते हैं, मतलब रूट कॉज की अगर हम लोग बात करें, ये सारी चीज़ें जो देखने को मिल रही है कि बैंक्स डूब क्यों रहे हैं, उसके पीछे का मेजर जो रूट कॉज है, बोलते हैं ना फसाद की जड़ क्या है, वो अभी भी वैसी ही चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब आप सभी लोगों को पता है ये हुआ क्यों, इसके पीछे का रीज़न क्या है। मैन ऑफ द मैच अगर किसी को देना है, इतना सब कुछ जो ड्रामा चल रहा है किस चीज़ के चलते हुआ है, ऑब्वियसली एक ही चीज़ के चलते, एंड वो है लगातार रेट हाइक जो फेड ने किए, उसी का ये परिणाम हम लोग को देखने को मिला है। ठीक है, फेड की भी मजबूरी थी, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, ठीक है, बट ये जो बीच में उन्होंने ये जो मतलब बोलते हैं ना प्रॉब्लम क्रिएट किया, कौन सा, चलो 75 किया, 75 किया, 75 किया, ठीक है 50 किया, उसके बाद 25 करने के बाद में वापस 50 की जो बात उन्होंने की है ना, लिटरली वो एकदम मतलब बोलते हैं ना ऐसी चीज़ थी कि मतलब सुसाइडियल डिसीजन, राइट। एंड इसी चीज़ के चलते हम कह सकते हैं ये अनस्टेबिलिटी हम लोग को देखने को मिली, राइट। एंड वो पूरा जो बाद में हम लोग को कहानी देखने को मिली, यही मतलब सबसे मेन फसाद का जड़ क्या है कि जो इन्फ्लेशन का मतलब बोलते हैं ना प्रेशर क्या होता है, ये अभी आप थोड़ा बहुत समझ रहे हो कि इसको कैसे कंट्रोल यहाँ पे किया जाता है, एंड अगर नहीं किया गया तो क्या हो सकता है। सो रेट हाइक करते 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 इन्होंने क्या कर दिया, बैंक्स, छोटे बैंक्स की पूरी तरीके से बैंड यहाँ पे बजवा दी, एंड यही चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। सो अल्टीमेटली अभी दोस्तों फाइनल फोकस किसके ऊपर है दोस्तों, एफ ओ एम सी के ऊपर, राइट। अभी आने वाले समय की अगर हम लोग बात करिए, अभी ये तो हफ्ता खत्म हो गया, नेक्स्ट हफ्ते की पूरी मतलब बोलते हैं ना फोकस वाली अगर कोई न्यूज़ रहेगी तो वो यही रहने वाली है कि एफ ओ एम सी की बैठक में क्या फैसला निकल कर यहाँ पे आता है। एंड फिलहाल की सिचुएशन के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, देखिए मतलब क्या ज़बरदस्त ड्रामा चलता है मार्केट में, आप देख सकते हो दोस्तों कि 25 बेसिस पॉइंट का पहला मतलब रेट हाइक चल रहा था, हर किसी को पता है। थोड़ा सा वापस लिख लेता हूँ, 25।
देन अगर हम लोग देखें तो पॉवेल ने रातों रात अपना मतलब बोलते हैं ना स्पीच बदल दिया एंड यू टर्न लिया, तो 50 की बातें होने लग गई, राइट। मतलब पूरे जो लोग पहले बोल रहे थे कि 25 70% वोट कर रहे थे, वो 50 को वोट करने लग गए कि 50 ही होने वाला है करके। ऑब्वियसली ना उन्होंने इतना बड़ा यू टर्न लिया, उनके टोन से ही समझ में आ रहा था। एंड बाकी के अगर हम लोग बराड की जो बात करें या फिर जो बाकी मेंबर्स की भी बात करें या फिर फेड के चेयर की के साथ साथ अगर हम लोग मतलब हेड की भी अगर उनकी बात करें, सीईओ की बात करें, वो तो पहले से ही 50 के पीछे लगे हुए थे, राइट। तो ये बातें बोल के उन्होंने ऑलरेडी प्रेशर क्रिएट किया। एंड फिलहाल उसके बाद अगर हम लोग कह सकते हैं ये एसवीबी वाला कांड हुआ तो वापस अभी चीज़ें हम लोग को 25 के ओर जाते हुए देखने को मिल रही है, राइट। हाँ, कुछ जगह पे तो ये भी बताया जा रहा है कि शायद से रेट हाइक ना भी होकर के, एंड कुछ कुछ तो ये भी बताया जा रहा है कि शायद से रेट कट भी होकर के, बट रेट कट के चांसेस मुझे पर्सनली थोड़े से कम लगते हैं। वो वापस वही गलती हो जाएगी उनकी, कौन सी कि 25 को लेकर चले गए, फिर रिवर्स गियर में गाड़ी डाल दी 50 की, राइट। तो ऐसा करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो अगर आप रेट कट करते हो और बाद में बोलते कि रेट हम मतलब कुछ नहीं करेंगे करके, तो वो भी वही, वही प्रॉब्लम वापस क्रिएट करवाएगा। सो बेस्ट ऑप्शन तो यही रहेगा कि चलो 25 कर दो और अच्छी कमेंट्री दे दो, ये तो सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है जो कि एक बच्चा भी बता देगा। या फिर आप कुछ भी ना करो, ये भी चलेगा, बट रेट कट करोगे तो थोड़ा जल्दबाजी यहाँ पे लगता है। ये तो सारी बातें मैं अपने साइड से बोल रहा हूँ, ये तो एफओएमसी में सारी चीज़ें डिस्कस यहाँ पे होगी। एंड अच्छा खासा बाइडन का भी उनके ऊपर प्रेशर तो यहाँ पे रहेगा, क्योंकि अल्टीमेटली आपने देखा ही था कि यूएस के प्रेसिडेंट को आके जवाब देना पड़ा कि उनके बैंकिंग सिस्टम यहाँ पे सेफ है करके। तो मुद्दा आप समझ सकते हो कि कितना गंभीर देखने को यहाँ पे मिला था। सो ओवरऑल ये सु-, पूरा सुपर ड्रामा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड क्या इसके चलते हम ये कह सकते हैं कि क्या बाजार में सब कुछ नॉर्मल हो चुका है? तो दोस्तों बाजार वैसे कभी पूरा नॉर्मल कभी नहीं रहेगा, कभी यहाँ पे कोविड आएगा तो कभी वॉर से रिलेटेड चीज़ें रहेगी, कभी इन्फ्लेशन रहेगा, कभी रेट हाइक रहेगा, कभी कोई बैंक डूबेगा, कि किधर कोई स्कैम होगा, किधर फ्रॉड होगा, ये चीज़ें चलती रहती है। उसके बीच में ही बाजार ऐसे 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 लड़ते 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 ऊपर चलता रहता है, राइट। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए। अभी तो हर किसी का फोकस नेक्स्ट हफ्ते में एफओएमसी के ऊपर ही यहाँ पे रहने वाला है। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, एफर्ट्स अच्छे लगे होंगे, तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। एंड अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, ये प्रॉपरली मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। हफ्ते भर के अंदर अंदर आपको ये सारे लेक्चर्स फ्री ऑफ कॉस्ट मेरी साइड से प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर मार्केट को थोड़ा सा बेसिक आसान भाषा से यहाँ पे सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।